Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
लाल मिर्ची का अचार बनाने के लिए हमने ले लिया है मिर्ची और ये मिर्ची काफ़ी बड़ी बड़ी सी है और कितनी ज़्यादा सुंदर, एकदम चमकीली, एकदम लाल, देखने में कितनी ज़्यादा अच्छी लगती है और इसका अचार भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आज इस मिर्ची का हम ऑपरेशन करके इसको भर कर नहीं बनाएँगे, आज हम इसको बनाएँगे दूसरे तरीके से और ये अचार भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान। तो मिर्ची को हमें सबसे पहले धुल लेना है, धुल कर इसका पानी थोड़ा सूख जाए तब हम इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। ऊपर का ये जो हरी हरी सी इसकी टोपी है ना, इसको हटा देंगे। ये अगर लगी रह गई तो मिर्ची का अचार ख़राब होने का डर रहता है, तो इसे ज़रूर निकाल दें और इसके थोड़े बड़े-बड़े से टुकड़े काटें, एकदम बारीक ना करें और इसके बीज भी इसके अंदर ही रहने दें, क्योंकि ये बीज से ही तो ये अचार तीखा तीखा सा लगता है, तो इसे बिल्कुल भी ना निकालें। सारी मिर्ची को हमने एक बराबर साइज में काट लिया है और इसे अब हम एक से दो घंटे के लिए धूप में सूखने देंगे। सारा दिन सुखाएंगे तो मिर्ची पूरी तरीके से सूख जाएगी और कम सुखाएंगे तो मिर्ची में पानी रह जाएगा। तो, तो इस बात का यहाँ पूरा ध्यान देना है कि अगर अचार लंबे समय तक चलाना है तो मिर्ची अच्छे से सुखाना है। जब तक मिर्ची सूख रही है तब तक हम मसाला तैयार कर लेते हैं। एक कटोरी हमने लिया है धनिया, आधी कटोरी सौंफ लिया है, उससे कम जीरा लिया है, उससे भी कम मेथी लिया है और सबसे कम हमें ये मंगरेल लेना है जिसे कलौंजी भी बोलते हैं। कढ़ाई हमने गरम कर लिया है, इसमें सारे मसाले हम एक साथ ही डाल देंगे और सारे मसालों को लगातार चलाते हुए धीमी आंच पर ही भूनेंगे। मसालों को जब भी भूने गैस के फ्लेम को एकदम लो रखें ताकि ये मसाले जले नहीं और लो फ्लेम पर इसे लगातार चलाते हुए भूनेंगे तो इसमें अच्छी सी खुशबू आती है। मसाले हल्के सुनहरे हो गए हैं और अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसे हल्का ठंडा करते हैं। जैसे ये ठंडा हो जाए हम इसे मिक्सी के जार में डालेंगे। मसालों को बहुत ज़्यादा बारीक करने की ज़रूरत नहीं है, बस इसे हल्का दरदरा ही पीसना है। सारा मसाला हमने दरदरा पीस लिया है, इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं। और आधी कटोरी हमने लिया है सरसों के दाने। आप चाहे तो पीली सरसों भी ले सकते हैं या काली सरसों है तो आप काली सरसों भी ले सकते हैं। इसे भी हल्का दरदरा ही पीसेंगे। और अब हम डालेंगे खटाई पाउडर यानी कि अमचूर पाउडर। एक कटोरी के करीब हमने लिया है अमचूर पाउडर। और ये अचार जब भी बनाएं अमचूर पाउडर का यूज करें, बहुत ही बढ़िया टेस्ट बनता है। आप इसमें सिरका या नींबू ना डालें, उससे उतना अच्छा टेस्ट नहीं आता है जितना ये खटाई पाउडर डालने से आता है। और अब हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर हमने बहुत ज़्यादा नहीं लिया है, बस दो चम्मच के करीब लेना है अच्छा कलर के लिए। और दो पिंच के करीब हमने हींग लिया है, हींग ज़रूर डालें, बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। काला नमक हमने दो चम्मच लिया है और सफ़ेद नमक हमने लिया है आधी कटोरी के करीब।
तो काला नमक हमें थोड़ा डालना है और सफ़ेद नमक ज़्यादा डालना है। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिलाएंगे। सारी चीज़ें अच्छे से मिल जाए तब हम इसमें डालेंगे सरसों का तेल। तीन चार चम्मच के करीब हमने सरसों का तेल डाला है। थोड़े से खड़े मसाले हमने निकाल लिए थे, ये भुने हुए खड़े मसाले भी डाल देते हैं और इसे भी अच्छे से मिला देते हैं। और अभी ये हमारा अचार का मसाला तो एकदम बढ़िया वाला बन गया है और मिर्ची भी हमारी सूख गई है। मिर्ची को हमने ले लिया और देखिए ये मिर्ची ना ज़्यादा सूखी है ना कम, इसका पानी पूरी तरीके से सूख गया है। अब ये अचार बनेगा ना तो ये साल भर चलेगा और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। जो हमने अचार का मसाला तैयार किया है इसे हम मिर्ची में डालेंगे। अचार हमारा ख़राब ना हो और इसमें अच्छा सा टेस्ट भी आए, इसके लिए हम डालेंगे सरसों का तेल। तो आधी कटोरी हमने सरसों का तेल लिया है। आप यहाँ चाहे तो सरसों के तेल को गर्म करके डालें या ऐसे ही डालें, आपकी मर्जी, आप अपनी इच्छा अनुसार डाल सकते हैं। लेकिन आप ऐसे भी सरसों का तेल डालेंगे तो भी ये अचार नहीं ख़राब होने वाला है। तो इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला देते हैं। इतने अच्छे से मिलाना है कि मसाले ना मिर्ची के अंदर तक चले जाएं। और ये देखिए अचार का मसाला मिर्ची के अंदर तक चला गया। तो अगर आपको भरवा अचार बनाना है तो यही मसाला आप मिर्ची में भरकर बना सकते हैं और अगर छोटे-छोटे टुकड़े करके बनाना है तो इस तरीके से बनाएं। इस अचार का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, मसाले अच्छे से हर जगह पहुंच जाता है और छोटे-छोटे टुकड़े खाने में भी बहुत अच्छे रहते हैं, इसे तोड़ना भी नहीं पड़ता है और जल्दी से बन भी जाता है। हमें इसके अंदर मसालों को भरने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस मिलाना होता है। तो आप भी इस तरीके से मिर्ची का टेस्टी अचार बना करके साल भर स्टोर कर सकते हैं। और ये अचार देखकर मुंह में पानी आया हो तो उस पानी को गटक भी सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।